दोस्तो इस वीडियो में हम One Punch Man manga के chapter 119 का review करने वाले हैं जिसका title है glimpse behind the scene और अगर आपने इससे पहले वाले chapters नहीं देखें तो उसकी playlist की link मैंने comment और description box में देए रखी है तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं तो जैसा कि पिछले chapter में हमने देखा था कि drive night अपने mode बदल कर न्यान से fight कर रहा होता है और न्यान उसके armor में गुश जाता है लेकिन drive night अपने armor का temperature बहुत ज़्यादा बढ़ा लेता और न्यान की body में अपनी sword डाल देता है तो चलिए इस chapter को start करते हैं chapter की starting में हम drive night को देखते हैं जिसके हाथ में न्यान की body होती है तो second guy बोलता है क्या बात है ये हार गया आखिरकार तुमने इसे हराई दिया बलकि dragon level के monster भी S class hero के सामने कुछ भी नहीं है तो drive night बोलता है तुम situation को गलत नजर ये से देख रहे हो ये monster बहुत strong था अगर मैं ध्यान नहीं देता तो इसके frontal attack मुझे बहुत ज़्यादा damage कर डालते सबसे पहली बात ये monster बहुत ज़्यादा over confidence में था और इसी वज़े से ये बिना कुछ सोचे समझे ही मुझे पर attack किये जा रहा था और साथ में इस से लड़ने से पहले मैंने इस monster का battle data कले कर लिया था और ऐसा सब करने के वेज़े से मैं इस battle को जीत पाया हूँ तो second hour बोलता है क्या तुम इस monster का data कले कर रहे थे तो drive night बोलता है अपने opponent से fight करने से पहले मैं उसके battle करने का तरीका देखता हूँ और building पर से मेरी नजर इस monster पर ही थी तो second hour बोलता है तो तुमने इतना late क्यों किया अगर तुम थोड़े जल्दी आजाते तो शाय तक इन में से बहुत सारे heroes बच जाते तो drive night बोलता है अगर मैं बिना कोई proper battle data के इस monster से fight करता तो शाय तक situation और खराब हो जाती तो इसी वदर से मैं पहले data collect करता हूँ और यही मेरे लड़ने का तरीका है जीतने के percentage को बढ़ाने के लिए हम जितना पता लगा सकते हैं हमें उतना पता लगा लेना चाहिए जो heroes गाहे लोकर गिरे हुए हैं उन्होंने शिक उतनी ही तैयारी की थी जितनी इनके पास information थी और इसी वज़े से अब इनकी हालत ऐसी है और इसी वज़े से मैं ज़्यादा से ज़्या क्या था दो दिन पहले तुम हमें बिना inform किये monster association में गुस गयते और उसके बाद से तुम्हारा communication भी बंद हो गया था हमने तो सोचा तुम मर गयो और अपने मन में सोता है ड्राइव नाइट जिस तरह से काम कर रहा है उसे देखकर मेरे दिमार पे बहुत सारे सवाल आ रहे और child emper को भी चिनता है कि हमारे hero association में कोई दो के बाद हो सकता है तब ही drive night अपने हाथ में से एक holographic image बनाता है और बोलता है monster association में जाकर मेरा मकसद monster की information collect करना था जैसा कि मैंने कहा यह मेरे लड़ने का तरीका है तो second guy बोलता है यह सब कौन है तो drive night बोलता है यह सब monster association के monster है जिनका disaster level demon या उससे बड़ा है इसमें उनका नाम और लड़ने के तरीकों की information है और जिन monster का disaster level dragon है यह monster उन्हें काडरे बुलाते है इन सब information के बारे में मैंने कुछ monster को पकड़ कर पूच्छ ताज की थी तो इसी वज़े से थोड़ा time लग गया तो second guy बोलता है यह सार की चिंता थी कि यह information किसी दोखे बाज के हाथ में ना चली जाए और इसी वज़े से मैंने दूसरे hero से भी contact नहीं किया तो second guy बोलता है क्या दोखे बारे में कुछ जानते हो तो drive night बोलता है मैं तुमें उसके बारे में बाद में बताऊंगा पहले यह बताओ अभी heroes की क्या situation चल रही है उसके बाद second guy dry night को सब कुछ बता डालता है तो drive night बोलता है तो तुम यह कह रहे हो कि metal bet और tank top master के साथ साथ कुछ और A class और उससे नीचे वाले ranks के hero monster और hero hunter से लड़ते लड़ते गायल हो चुके तो इसका मतलब अभी अगर कोई emergency आ जाती है तो कोई भी काबिल hero time पर नहीं पहुच पाएगा और इसका मतलब अभी पूरा hero association defense less है तो second guy बोलता है यह बात बोलकर तुम कहना कहताते हो तो drive night बोलता है watch dog man जो अभी hero association के headquarter पर मौझूद नहीं है क्या यह कोई अच्छी बात है और चलो मान लेते हैं अगर monster को hero association के headquarter पर attack करने का मौका मि पहले उन्हें metal night के बना हुए defense system का सामना करना पड़ेगा और साथ में metal night ने ये भी कहा था कि monster की खिलाफ की fight में उसे अपने defense system पर पूरा बरोसा है आखिरकार उसने खुद इस defense system को बनाया और तुमने उसकी इस बात पर आख बंद करके वह स्वास कर लिया और यहीं से त बोलता है तो तुम ये कहना चाहते हो दोखे बाज हमारे hero association के heroes में से एक है तो drive night बोलता है बिलकुल metal night उर्फ Dr.Bofoy की दोखे बाज है तो second आप बोलता है क्या तुम्हारे पास कोई proof है इस बात को साबित करने के लिए तो drive night बोलता है metal night का robot उसी जगा destroy हुआ है जहां पर मैं एक बात बतातूं Dr.Bofoy एक साथ कई सारे robot को link करके उन्हें weapon की तरह use कर सकता है और ये सभी robots एक दूसरे से connect हैं जिसकी वज़े से ये लोग एक दूसरे से data share कर सकते हैं और metal light Dr.Bofoy का सबसे favorite robot है जिसे वो इतनी आसानी से तो नहीं जाने देगा उस robot के अंदर काफी सा association के system को hack कर लिया तो जितने भी robots hero association के अंदर होंगे वो सब monster association के control में आ जाएंगे और अगर ऐसा हुआ तो hero association का defense system hero association के लिए कबाड जैसा रह जाएगा और इतना ही नहीं उस robot के अंदर Dr.Bofoy के missile और bombs के भी code रखे हुए और अगर वो leak हो गए तो पूरा hero association तबाह हो जानता है फिर भी वो औरोची से जान बुझ कर रहा रहा तो drive night बोलता है Dr.Bofoy का असली मकसद तो monster को weapons पहुचाना था तो second car बोलता है लिकिन वो ऐसा क्यों कर रहेगा तो drive night बोलता है क्योंकि वो ऐसे मोके का कब से इंतजार कर रहा था जब hero association सबसे ज्यादा कमजोर हो ज इस information के बारे में बहुत कम लोग ही जानते है तो second car बोलता है एक मिनिटर को तुम यह सब बात कहतो रहे हो लेकिन तुमारे पास इसके लिए कोई पका प्रूफ नहीं है तब भी drive night बोलता है अगर hero association के headquarter पर attack होता है तो तुम्हें क्या लगता है S class का number one hero blast बचाने आएग तो second car बोलता है क्या blast नहीं मुझे ऐसा नहीं लगता और जहां तक मैं समझता हूं वो retired हो चुका है तो drive night बोलता हो यह बात है उसके बाद second car बोलता है किसी भी वक्त emergency आ सकती है तो मुझे hero association के headquarter से contact कर लिना चाहिए ताकि वो अपने defense system को और मजूद कर ले लुकिन तब भी वहाँ पर एक laser आ जाती है जो second car के हाथ को उड़ा डालती है तो second car बोलता है वो robot क्या वो भी underground में से आया है और वो robot machine got G5 होता है जिसकी body 22 होती है और बोलता है लगता है मैंने बिल्कुल सही time पर entry मारी है तो second car बोलता है drive night उसे भी खतम कर दो लेकिन drive night कुछ करता ही है तो second car बोलता है क्या हुआ तुम attack क्यों नहीं कर रहो तो drive night बोलता है बदकिस्मती से मैं अभी कुछ नहीं कर सकता है क्योंकि मैं बहुत समय से इस box का इस्तमाल कर रहा हूं और इसकी मदद से मैंने कई मुस्किल लड़ाई लड़ी है जिसके कारण इसकी battle energy लगबग खत करने की हालत में है तो drive night बोलता है मैं पक्का कह सकता हूं न्यान के attack के कारण इन surface hero को बहुत ज़्यादा नुक्सान हुआ है और अब हम इन्हें इस हालत में नहीं छोड़ सकते के सच्मुच तुम blast से contact नहीं कर सकते तो second car बोलता है मैं नहीं कर सकता है सिफ कुछ selected member सी blast से contact कर सकते हैं और मेरा communication device भी तूट गया है और second car सोता है सब भी लोग गायल है सिफ मैं ही हूं जो चल सकता हूं क्या मुझे लड़ने की कोशिश करनी चाहिए उसके बद मशीन गोट जीप आए एक वीडियो को खोलता है जिसमें फुटोशी वगानवा को लेकर भाग रहाता ह तो मशीन गोट जीप आई बोलता है तो होस्टेज भाग क्या कोई नहीं तुम्हें खतम करने के बाद मैं उसे जरूर पकड लूँगा और second car बोलता है ये रोबोट पहले सही कमजोर लग रहा है क्या executive beam से काम हो जाएगा मुझे लगता है मुझे कोशिश करनी चाहिए तो दोस्तो ये चेप्टर यही खतम होता है अब बात करते हैं इस चेप्टर में हमें क्या नोटिस करनी चाहिए दोस्तो पहली बात dry night जितनी आसानी से बता रहा है कि उसने ये सब information monster association के अंदर गुश के लिए है ये इतना आसान लग नहीं रहा है क्योंकि इन बातों से एक doubt जा रहा है मेरा मतलब गिरो गिरो के पास ऐसी power है जिससे अगर monster association में कोई भी गुश जाए तो गिरो गिरो को तुरंच पता चल जाता है तो dry night के बारे में कैसे नहीं पता चला इसका मतलब dry night भी कुछ जूट बोल रहा है और दोस्तो metal night के जो robot है वो कुछ कम नहीं है मतलब मैंने एक article में पढ़ा था कि metal night का जो एक robot है उसने जिन्दा dragon level के monster को पकड़ा था इसका मतलब रोबोट कु प्लीज यार प्लीज शेयर करना तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए मज़े करो और वीडियो देखने के लिए शुकरिया